मॉर्निंग। आज मैं आप लोगों के लिए जीके का वन लाइनर नोट्स लेके आई हूँ, क्वेश्चन आंसर जो सारे एग्जाम्स में आपको लाभकारी होगा। तो चलिए आज ये दूसरा क्लास स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम भारत को इंडिया नाम से किसने संबोधित किया था? इसका सही जवाब होगा यूनानियों ने। सर्वप्रथम भारत को इंडिया नाम से यूनानियों ने संबोधित किया था। अगला क्वेश्चन, सांख्य दर्शन शास्त्र की स्थापना किसने की? सांख्य दर्शन शास्त्र की स्थापना कपिल ने की। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस शताब्दी में चोल वंश का अंत हो गया था? इसका सही जवाब होगा तेरहवीं शताब्दी में चोल वंश का अंत हो गया था। अगला क्वेश्चन, श्रीगुप्त का शासनकाल कब से कब तक था? श्रीगुप्त का शासनकाल 240 ईस्वी से 280 ईस्वी तक था। श्रीगुप्त का शासनकाल 240 से 280 ईस्वी तक था। अगला क्वेश्चन, श्रीगुप्त का उत्तराधिकार कौन बना? श्रीगुप्त का उत्तराधिकार घटोत्कच बने। अगला क्वेश्चन, घटोत्कच किसका पुत्र था? घटोत्कच श्रीगुप्त का पुत्र था। अगला क्वेश्चन, घटोत्कच का शासनकाल कब से कब तक था? घटोत्कच का शासनकाल 280 ईस्वी से 320 ईस्वी तक था। अगला क्वेश्चन, घटोत्कच का उत्तराधिकारी कौन बना? घटोत्कच का उत्तराधिकारी चंद्रगुप्त बना, यानी घटोत्कच का उत्तराधिकारी चंद्रगुप्त। चंद अगला क्वेश्चन, चंद्रगुप्त प्रथम को किससे शादी किया था? चंद्रगुप्त प्रथम ने किससे शादी किया था? चंद्रगुप्त प्रथम ने कुमार देवी से विवाह किया था। अगला क्वेश्चन, चावल के साक्ष्य हमें कहाँ से प्राप्त हुए हैं? चावल के साक्ष्य हमें रंगपुर एवं लोथल से प्राप्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन, चंद्रगुप्त प्रथम किसका उपाधि धारण किया था? चंद्रगुप्त प्रथम किसका उपाधि धारण किया था? महाराजाधिराज की उपाधि धारण किया था। चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी। अगला क्वेश्चन, गुप्त संवत की शुरुआत किसने की थी? गुप्त संवत की शुरुआत चंद्रगुप्त प्रथम ने की थी, यानी चंद गुप्त वंश की शुरुआत चंद्रगुप्त प्रथम ने की थी। और चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त था। चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त था। अगला क्वेश्चन, समुद्रगुप्त किसका पुत्र था? समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त प्रथम का पुत्र था। चंद्रगुप्त समुद्रगुप्त का प्रथम पुत्र था। समुद्रगुप्त राजा कब बना? समुद्रगुप्त 335 ईस्वी में राजा बना। और समुद्रगुप्त के पिता कौन थे? चंद्रगुप्त प्रथम थे। अगला क्वेश्चन, समुद्रगुप्त ने आर्यव्रत के कितने शासकों को पराजित किया था? समुद्रगुप्त ने आर्यव्रत के नौ शासकों को पराजित किया था। समुद्रगुप्त ने आर्यव्रत के नौ शासकों को पराजित किया था। अगला क्वेश्चन, समुद्रगुप्त ने दक्षिणावर्त के कितने शासकों को पराजित किया था? समुद्रगुप्त ने दक्षिणावर्त के बारह शासकों को पराजित किया था। अगला क्वेश्चन, भारतीय इतिहासकारों ने समुद्रगुप्त को किस नाम से संबोधित किया था? भारतीय इतिहासकार ने समुद्रगुप्त को भारत के नेपोलियन नाम से संबोधित किया था। अगला क्वेश्चन, समुद्रगुप्त के दरबारी कवि का नाम क्या था? समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिषेण थे। अगला क्वेश्चन, वर्धन वंश की राजधानी कहाँ थी? वर्धन वंश की राजधानी थानेश्वर थी। वर्धन वंश की राजधानी थानेश्वर थी। अश्वमेघकर्ता की उपाधि धारण करने वाला प्रथम राजा का नाम क्या था? अश्वमेधकर्ता की उपाधि धारण करने वाला राजा समुद्रगुप्त था। अगला क्वेश्चन, समुद्रगुप्त ने अश्वमेधकर्ता की उपाधि कब धारण की थी? समुद्रगुप्त ने अश्वमेघकर्ता की उपाधि 360 ईस्वी में धारण की थी। अगला क्वेश्चन, महाराजाधिराज और विक्रमांक की उपाधि धारण करने वाले शासक कौन थे? महाराजाधिराज विक्रमांक की उपाधि धारण करने वाले शासक चंद्रगुप्त थे, चंद्रगुप्त मौर्य थे। अगला क्वेश्चन, किस शासक को कविराज के नाम से जाना जाता है? समुद्रगुप्त को कविराज के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, समुद्रगुप्त किस भगवान का भक्त था? समुद्रगुप्त विष्णु भगवान के भक्त थे। अगला क्वेश्चन, समुद्रगुप्त किस धर्म का उपासक था? समुद्रगुप्त हिंदू धर्म का उपासक था। अगला क्वेश्चन, समुद्रगुप्त के मृत्यु के बाद मगध के सिंहासन पर कौन बैठा? समुद्रगुप्त के मृत्यु के बाद मगध के सिंहासन पर रामगुप्त बैठा था।
रामगुप्त किसके पुत्र थे? रामगुप्त समुद्रगुप्त के पुत्र थे। अगला क्वेश्चन, गुप्त वंश का सबसे कमजोर शासक कौन था? गुप्त वंश का सबसे कमजोर शासक रामगुप्त था। रामगुप्त किसके पुत्र थे? समुद्रगुप्त के पुत्र थे। और रामगुप्त की हत्या किसने की थी? रामगुप्त की हत्या चंद्रगुप्त द्वितीय ने की थी। रामगुप्त की हत्या चंद्रगुप्त द्वितीय ने की थी। चंद्रगुप्त द्वितीय कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय रामगुप्त का छोटा भाई था, यानी कि समुद्रगुप्त के बेटे का नाम रामगुप्त था। रामगुप्त की हत्या रामगुप्त के भाई चंद्रगुप्त द्वितीय ने ही की थी। अगला क्वेश्चन, रामगुप्त के मृत्यु के बाद मगध की गद्दी पर कौन बैठा? रामगुप्त के मृत्यु के बाद मगध की गद्दी पर चंद्रगुप्त द्वितीय ही बैठा था, जो कि रामगुप्त का छोटा भाई था, जिन्होंने रामगुप्त की मृत्यु की और उसके बाद 380 ईस्वी में उस गद्दी पर बैठ गया। अगला क्वेश्चन यही है कि चंद्रगुप्त द्वितीय मगध की गद्दी पर कब बैठा? तो मगध की गद्दी पर 380 ईस्वी में बैठा। विक्रमादित्य के नाम से किस शासक को जाना जाता है? विक्रमादित्य के नाम से चंद्रगुप्त द्वितीय को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, चंद्रगुप्त के दरबार का महान कवि का नाम क्या था? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार के महान कवि का नाम महाकवि कालिदास था। यानी कि क्वेश्चन क्या है कि चंद्रगुप्त के दरबार चंद्रगुप्त के दरबार का महान कवि का नाम महाकवि कालिदास जी थे। अगला क्वेश्चन, चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपना पहला राजधानी कहाँ बनाया था? चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपना पहला राजधानी पाटलिपुत्र में बनाए थे। अगला क्वेश्चन, चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपना दूसरी राजधानी कहाँ बनाया था? उज्जैनी में। पहला पाटलिपुत्र में, दूसरा उज्जैनी में उन्होंने अपनी राजधानी बनाई थी। अगला क्वेश्चन, चंद्रगुप्त द्वितीय की महारानी का क्या नाम था? चंद्रगुप्त द्वितीय की महारानी का नाम ध्रुवस्वामिनी था। चंद्रगुप्त अगला क्वेश्चन, चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी कौन बना? चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी उसके पुत्र कुमारगुप्त बने। अगला क्वेश्चन, मेसोपोटामिया की का अर्थ क्या है? मेसोपोटामिया का अर्थ दो नदियों के बीच की भूमि को मेसोपोटामिया कहते हैं। अगला क्वेश्चन, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त ने की थी। और कुमार गुप्त कौन थे ये बताइए। अभी मैंने क्या बताया था, कुमार गुप्त कौन थे? कुमार गुप्त यहाँ चंद्रगुप्त के उत्तराधिकारी थे और उनके पुत्र भी थे। अगला क्वेश्चन, कुमार गुप्त का शासन किस लिए प्रसिद्ध था? कुमार गुप्त का शासन शांति और समृद्धि का प्रतीक था, यानी कि कुमार गुप्त का शासन शांति और समृद्धि के लिए प्रसिद्ध था। अगला क्वेश्चन, कुमार गुप्त का उत्तराधिकारी कौन बना? कुमार गुप्त का उत्तराधिकारी स्कंदगुप्त बने। अगला क्वेश्चन, स्कंदगुप्त का शासनकाल कब से कब तक रहा? स्कंदगुप्त का शासनकाल 455 ईस्वी से 667 ईस्वी तक शासन चला। स्कंद अगला क्वेश्चन, स्कंदगुप्त ने सौराष्ट्र का गवर्नर किसे बनाया? स्कंदगुप्त ने सौराष्ट्र का गवर्नर पर्णदत्त को बनाया। स्कंदगुप्त ने सौराष्ट्र का गवर्नर पर्णदत्त को बनाया। अगला क्वेश्चन, गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? गुप्त वंश का अंतिम शासक भानुगुप्त था। अगला क्वेश्चन, गुप्त काल में ग्राम प्रशासन कैसी इकाई थी? गुप्त काल में ग्राम प्रशासन ये सबसे छोटी इकाई थी। अगला क्वेश्चन, गुप्त काल में ग्राम सभा के मुखिया को कहा क्या कहा जाता था? गुप्त काल में ग्राम सभा के मुखिया को ग्रामिक कहा जाता था। गुप्त काल में ग्राम सभा के मुखिया को ग्रामिक कहा जाता था। अगला क्वेश्चन, ग्राम सभा के अन्य सदस्यों को क्या कहा जाता था? ग्राम सभा के अन्य सदस्यों को महत्तर कहा जाता था। ग्राम सभा के अन्य सदस्यों को महत्तर कहा जाता था। अगला क्वेश्चन, ग्राम सभा के अन्य सदस्यों को महत्तर कहा जाता था, ये तो हो चुका। अगला क्वेश्चन, ग्राम समूहों की छोटी इकाई क्या कहलाती थी? ग्राम समूहों की छोटी इकाई पेठ कहलाती थी। अगला क्वेश्चन, गुप्त साम्राज्य का उदय कब हुआ? गुप्त साम्राज्य का उदय तीसरी शताब्दी में हुआ। अगला क्वेश्चन, गुप्त साम्राज्य की स्थापना किसने किया था? गुप्त साम्राज्य की स्थापना श्रीगुप्त ने किया था। गुप्त साम्राज्य की स्थापना कहाँ हुई थी? गुप्त साम्राज्य की स्थापना कौशाम्बी में हुई थी और ये से श्रीगुप्त ने किया था। ऋग अगला क्वेश्चन, ऋग्वेद किस युग में लिखा गया है? ऋग्वेद किस युग में लिखा गया है? ऋग्वेद लौह युग में लिखा गया है।
अगला क्वेश्चन, कुमार देवी कहाँ की राजकुमारी थी? कुमार देवी लिच्छवी की राजकुमारी थी। कुमार देवी लिच्छवी की राजकुमारी थी। अगला, हरिषेण ने अपनी रचना की थी। हरिषेण ने अपनी रचना प्रयाग प्रशस्ति लेख में की थी। अगला क्वेश्चन, कुमार गुप्त का प्रथम दूसरा नाम क्या था? कुमार गुप्त का प्रथम दूसरा नाम महेंद्र महेंद्रदित्य था। कुमार गुप्त का दूसरा नाम महेंद्रदित्य था। अगला क्वेश्चन, चाक का आविष्कार किस काल में हुआ? चाक का आविष्कार नवपाषाण काल में हुआ। चलिए एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम भारत को इंडिया किस नाम से संबोधित किया गया था? यूनानियों ने। दूसरा, सांख्य दर्शन की स्थापना किसने की थी? कपिल ने की थी। चौथा, निम्नलिखित में से किस शताब्दी में चोल वंश का अंत हो गया था? तेरहवीं शताब्दी में। श्रीगुप्त के शासनकाल कब से कब तक था? दो सौ चालीस ईस्वी से दो सौ अस्सी ईस्वी तक। श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी कौन बना? श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी घटोत्कच बने। घटोत्कच किसके पुत्र थे? श्रीगुप्त के पुत्र थे। घटोत्कच का शासनकाल दो सौ अस्सी से तीन सौ बीस ईस्वी तक चला। अगला क्वेश्चन, घटोत्कच का उत्तराधिकारी चंद्रगुप्त बना। समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त प्रथम ने किसकी शादी, किससे शादी किया थे? कुमार देवी से किए थे, जो लिच्छवी की राजकुमारी थी। चावल के साक्ष्य हमें रंगपुर एवं लोथल से प्राप्त हुए थे। चंद्रगुप्त प्रथम किसका उपाधि धारण किए थे? महाराजा धीराज की उपाधि चंद्रगुप्त प्रथम ने धारण किया था। समुद्रगुप्त चंद सॉरी संवत गुप्त संवत की शुरुआत चंद्रगुप्त प्रथम से की जाती है। चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी कौन था? ये समुद्रगुप्त थे। समुद्रगुप्त किसके पुत्र थे? चंद्रगुप्त प्रथम के पुत्र थे। और इन ये राजा कब बने? समुद्रगुप्त 335 ईस्वी में राजा बने। समुद्रगुप्त ने आर्यावर्त को कितने शासकों को पराजित किया था? नौ शासकों को पराजित किया था।
समुद्रगुप्त ने दक्षिणावर्त में कितने शासकों को पराजित किया था? बारह शासकों को पराजित किया था। भारतीय इतिहासकारों ने समुद्रगुप्त को किस नाम से संबोधित किया था? भारत के नेपोलियन नाम से समुद्रगुप्त को जाना जाता था। समुद्रगुप्त के दरबारी कवि का नाम हरिसेन था। वर्धन वंश की राजधानी कहाँ थी? थानेश्वर वर्धन वंश की राजधानी थी। अमोघकर्ता की उपाधि, अश्वमेघ कर्ता की उपाधि धारण करने वाले राजा समुद्रगुप्त थे। अगला क्वेश्चन, समुद्रगुप्त ने अश्वमेघ कर्ता की उपाधि 360 ईस्वी में धारण करी थी। महाराजा धीराज एवं विक्रमांक की उपाधि धारण करने वाले शासक चंद्रगुप्त थे। समुद्रगुप्त शासक को कविराज के नाम से जाना जाता था। समुद्रगुप्त किस भगवान के भक्त थे? विष्णु भगवान के भक्त थे। समुद्रगुप्त किस धर्म के उपासक थे? हिंदू धर्म के उपासक थे। अगला है कि समुद्रगुप्त की मृत्यु के बाद मगध के सिंहासन पर उनके पुत्र रामगुप्त ने संभाला और रामगुप्त की हत्या उनके छोटे भाई चंद्रगुप्त द्वितीय ने कर दी। चंद्रगुप्त द्वितीय ने 380 ईस्वी में गद्दी पर बैठ गया। फिर अगला क्वेश्चन है, विक्रमादित्य के नाम से चंद्रगुप्त द्वितीय को नाम से जाना जाता था। चंद्रगुप्त के दरबार का महान कवि का क्या नाम है? महाकवि कालिदास था। चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपना पहला राजधानी पाटलिपुत्र में बनाया था और दूसरी राजधानी उज्जैनी में बनाया था। चंद्रगुप्त द्वितीय की महारानी का नाम ध्रुवस्वामिनी था। चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी कुमारगुप्त प्रथम था। और मेसोपोटामिया का अर्थ क्या होता है? दो नदियों के बीच की भूमि को मेसोपोटामिया कहते हैं। नालंदा विश्वविद्यालय कुमारगुप्त प्रथम ने बनवाया था, स्थापना करी थी। अगला क्वेश्चन, कुमारगुप्त के शासन के किसके लिए प्रसिद्ध था? शांति और समृद्धि के। कुमारगुप्त के उत्तराधिकारी स्कंदगुप्त बने थे। इनका शासनकाल 455 से चार सौ सड़सठ ईस्वी तक था और इन्हें सौराष्ट्र का गवर्नर पर्णदत्त ने बनाया था। स्कंदगुप्त ने सौराष्ट्र का गवर्नर पर्णदत्त को बनाया था। गुप्त वंश का अंतिम शासक भानुगुप्त था। गुप्त काल में ग्राम प्रशासन कैसी इकाई थी? सबसे छोटी इकाई थी। अगला क्वेश्चन, गुप्त काल में ग्राम सभा के मुखिया को क्या कहा जाता था? ग्राम सभा के मुखिया को ग्रामिक कहा जाता था। ग्राम सभा के अन्य सदस्यों को क्या कहा जाता था? महत्तर कहा जाता था। ग्राम समूहों की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती थी? पेठ कहलाती थी। समुद्र गुप्त साम्राज्य का उदय कब हुआ था? तीसरी शताब्दी में गुप्त साम्राज्य का उदय हुआ था। गुप्त साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? श्री गुप्त ने किया था। गुप्त साम्राज्य की स्थापना कौशाम्बी में हुई थी। ऋग्वेद किस युग में लिखा गया है? ऋग्वेद लौह युग में, लौह युग में लिखा गया। कुमार देवी कहाँ की राजकुमारी थी? कुमार देवी लिच्छवी की राजकुमारी थी। हरिषेण की रचना इलाहाबाद प्रशस्ति लेख से प्राप्त है। कुमार गुप्त प्रथम का दूसरा नाम महेंद्र महेंद्रदित्य है। चाक का आविष्कार नवपाषाण काल युग में हुआ है। चलिए इसके साथ आपका क्लास समाप्त होता है। कल मिलते हैं फिर इसी time. Bye bye, thank you.